नमस्कार दोस्तों आप लोगों ने सुनाए होगा कि भारत सरकार ने देश के हिद के लिए 59 चाइनीज आप्स को बैंड कर दिया है जैसे कि टिक टॉक, लाइवली, हेलो और बहुत सारे आप्स वीडियो सुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे तो आज के वीडियो में बात करूंगी स्पेशली टिक टॉक के बारे में जिसने हमारे यूद के दिमाग पे गंदेगी फैला कर रखा था मैं यह ने कहूंगी कि हर टिक टॉकर्स चुझे चम किले थे पर उनमें से कुछ टालेंट टिक टॉकर्स भी थे जो अपनी खुद का अच्छा-चा कॉंटेंट लेकर आता था और मेरे हिसाब से उन लोगों का अपनी क्रियेटिविटी से दूसरा प्लाटपरम में भी सक्सेस मिल जाएगा अब वो लोग क्या करेंगे जो टैलेंट के नाम पर स्रिफ लिपसिंग करता था और फैन बढ़ाने के चक्कर में लड़के से लड़की बनता था अब लगता है टिक्टॉकर लाल काला पीला गुलाबी हरा नीला अपने जाड़ु बाल से गर साफ करेंगे किसी किसी को एक टिक्टॉक वीडियो बनाने के लिए चार गंटे लगते हैं जो कि स्रिफ पंडर सेकेंड का होता है अब वो लोग यूटॉब में चार मिनिट का वीडियो बनाने के लिए ये बगवन कितना दिन लगाएंगे टिक्टॉक तो बैंड हो गया पर कुछ मन बुत्ती जाते जाते सीरियस होकर अच्छा कॉमेडी कर गया बैंड बोल रहे हैं कि टिक्टॉक तो बंड हो गया अब घर पे पड़े हुए चाइनीज गुद्स को भी बाहर फैक दे पर बैंड को मालूम नहीं है कि ये उनके पैरेंस ने अल्रेडी पे करके ये समान घर पे रखा है इससे गॉबर्मेंट को तो कुछ फाइदा होने वाला है नहीं पर तुमारे पिताजी का जेब ही खाली हो जाए तिक्टॉकर्स, फॉलोवर्स और फेम के लिए इतना क्रिजी हो गया था कि अपना सरम धरम बेच के खा गया था कोई MMS बनाता है तो कोई किसी के मयत को फेम का सीड़ी बैंड होने की वज़े से कुछ टिक्टॉकर्स को इतना दुख हुआ है अगर उनके लांग्वेज में बोले तो दुख इन्टू हंड्रेड मज़ेदार बात यह है कि अब टिक्टॉकर्स में ट्रेन चल रहा है फॉलो मी ऑन इंस्ट्राग्राम और सब्सक्राइब मैं यूटूब चैनल अरे वह यार टिक्टॉक कुछ कम था जो अभी आप लोग यहां पे बी गंद फैलाने के सोंच रहे हो अभी टाइम आया है कि क कुछ नया सोंचो और छोटे बच्चो पढ़ो लिखो और रियल लाइफ के डॉक्टर आइपेस बनो फेम और फॉलोवस के पीछे ना पढ़ो अगर वीडियो में कुछ आड करना है तो नीचे कमेंट कर दीजे वीडियो पसन आया है तो लाइक और शेर करना ना बुले